हेलो गाइस एक बार फिर आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैं सभी का मेरे चैनल में स्वागत करती हूँ। जो भी मेरे वीडियोस देखते हैं मैं उनका धन्यवाद करती हूँ कि आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। आ, मेरे वीडियोस नॉर्मली लॉन्ग होते हैं, बड़े होते हैं, तो मैं बहुत एवरी डे वीडियोस नहीं बनाती हूँ क्योंकि मैं अपने सब्सक्राइबर्स को टाइम देना चाहती हूँ कि वो वीडियो देखे, अच्छे से समझे और मेरा जो इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको वीडियो के द्वारा देना चाहती हूँ, नॉलेज जो वीडियो के द्वारा देना चाहती हूँ, वो आप वीडियो देखने पर ही आपको समझ में आएगा। इसलिए मैं बहुत ही ऑफन वीडियोस नहीं बनाती हूँ। मैं और जब मैं वीडियो बनाती हूँ डेफिनेटली वो बड़े वीडियो होते हैं, लॉन्ग वीडियो होते हैं, क्योंकि मैं उसमें सारे इन्फॉर्मेशंस जो आपको आपके bird के बारे में जानना है, जानना चाहिए, पता होना चाहिए, वो सारा देती हूँ। तो आज का मेरा वीडियो अगेन सब्सक्राइबर के वजह से है, जिन्होंने मुझे uh, तीन दिन पहले मैसेज किया था। आ, उनका कमेंट मैं इस वीडियो में ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हो उन्होंने उसमें क्या लिखा है। उन्होंने उसमें कहा है कि उनके bird जो तीन महीने का है उसके पूप में उन्होंने worms पाया। तो मैंने सोचा कि आ, बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर्स होंगे जिन जिनको ये प्रॉब्लम्स फेस होते होंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपके bird को पूप में ही आपको worms दिखाई दे। बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं जिससे birds को वर्म हुए हैं पेट में, उसका एक रीज़न हो सकता है। तो मेरा वीडियो आज का Deworming पर है। पहला तो what is deworming, deworming क्या है। दूसरा worms जो birds में, bird के अंदर पाए जाते हैं वो कौन कौन से हैं। और तीसरा birds को worms होता क्यों है, क्या ऐसा रीजन है जिसके वजह से birds को worms होते हैं। सो, ये तीन टॉपिक मैं इस वीडियो में कवर करूंगी। ये मेरा आज का पार्ट वन का वीडियो है। पहला तो what is deworming, deworming क्या है। Deworming को ड्रेंचिंग भी कहा जाता है। Deworming एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें इंटेस्टिनल पैरासाइट्स जो worms होते हैं, जिसको पैरासाइट्स कहा जाता है, वो निकाल दिया जाता है मेडिकेशंस के द्वारा, या birds को मेडिकेशन दिया जाता है जिससे वो जो पैरासाइट्स हैं, worms हैं, वो इंटरनली मर जाते हैं और बाहर आ जाते हैं। तो ये प्रोसेस है Deworming का।
तो ये जो पैरासाइट्स हैं, ये birds के गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक में होता है। अब ये गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक क्या है? गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक को जीआई कहा जाता है। ये ऐसा ऑर्गन है जो हमारे माउथ यानी मुँह से होकर अनस तक जाता है, अनस तक ट्रैवल करता है। ये वो पैसेज है जो हमारे mouth, oesophagus, crop, stomach, small intestine, large intestine होकर अनस तक जाता है। अभी क्योंकि हम ये bird के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए क्रॉप आया है और bird का जो अनस एरिया है उसको क्लोइका कहा जाता है। मेरे पिछले वीडियो में जिसमें मैंने बॉडी पार्ट्स एक्सप्लेन किया है उसमें मैंने आपको बताया था क्लोइका क्या होता है, क्लोइका एरिया कहाँ होता है। bird का इंटरनल एनाटॉमी का मैं पिक्चर लगाती हूँ जिससे आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रही हूँ। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ worms के। birds में बहुत सारे worms हो सकते हैं, पर जो worms कॉमनली पाए जाते हैं जो birds के डाइजेस्टिव ट्रैक में इन्फेक्ट करते हैं वो हैं round worm, eye worm, hair worm, gape worm, gizzard worm, scylla worm, tape worm and thread worm. इसमें से कोई भी worm आपके bird को हो सकता है। जरूरी नहीं है ये worm अंदर ही हो, पेट के अंदर ही हो, ये worm बाहर भी हो सकता है, उनके फेदर्स में भी हो सकते हैं और उनकी आँख में भी ये worm हो सकता है। अभी ये ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं जो आपको पता चलेगा जिससे इसमें से कोई भी worm आपके bird को हुआ है। पहला तो सबसे बड़ी चीज आप नोटिस करोगे कि आपका bird का वेट लॉस हुआ है, मतलब उसकी भूख कम हो गई है, वो खाता कम है, वो खाने कम खाने की वजह से ऑटोमेटिकली उसका वेट लॉस होता है। फिर आप आपके bird में वीकनेस पाओगे, उसमें बहुत टायर्डनेस, वीकनेस आपको दिखाई देगा। उनका जो फेदर है, पुअर फेदर कंडीशन आपको दिखाई देगा। स्लीपीनेस, वो ज्यादा ज्यादा सोएँगे, ज्यादा उन क्या कहते हैं, ज्यादा वो एकदम आ, सुस्त रहेंगे। रफल्ड फेदर, जो फेदर है वो आ, ये देखो रियो का फेदर अभी स्ट्रेट है, वैसा नहीं रहेगा, ऐसा ट्विस्टेड राउंड हो गया होगा, रफल्ड हो गया होगा। ये सब चीजें हैं। फिर आप पूप में worm देख सकते हैं, जैसे मुझे ये सब्सक्राइबर ने बोला था, उन्होंने पूप में worm देखा था। अगर आपका bird ब्रीडिंग स्टेज में है तो आपको उनकी एक्टिविटी कम दिखाई देगी और एग प्रोडक्शन भी कम होगा। ये सारी चीजें हैं सिम्टम्स आपके bird में जिससे आपको पता चलेगा आपके bird को Deworming की जरूरत है।
अभी how do birds get worms अभी birds को worms होता कैसा है? पहले तो आपको मैंने बताया Deworming है क्या? Deworming के worms के टाइप आपको बताए मैंने, फिर सिम्टम्स आपको बताया मैंने, और अब मैं आपको बताती हूँ कि birds को worms होता कैसे है। सबसे पहला चीज़ है bird का खाना फीडिंग बाउल जिसमें वो खाना खाता है, जिसमें वो पानी पीता है। वो मेन चीज़ है जिसमें से आपके bird को ये इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा है। अगर आपने आपके bird को खाना दिया है और वो bird दो या तीन घंटे में खा नहीं रहा है, वो खा नहीं रहा है, वैसा ही वो पड़ा है। कभी कभी उसमें इंसेक्ट्स आके बैठते हैं, मक्खियाँ आके बैठती हैं, वो मक्खियाँ इंसेक्ट भी पैरासाइट्स कैरी करती है। मतलब उनके अंदर भी वो बैक्टीरिया होता है जो वो आके उनके खाने में बैठता है। जब वो उनके खाने में बैठता है और उसके बाद ये birds वो खाना को कंज्यूम करते हैं तो उन, वो बैक्टीरिया उनके पेट के द्वारा, उनके स्टमक, उनके गले के द्वारा, उनके क्रॉप के द्वारा, उनके स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन के द्वारा उनके पेट में जाके पहुँचता है और वहाँ पे वो बैक्टीरिया एग ले करता है। जब वो एग ले करता है, वो एग वर्म की तरह पैदा होता है। तो ये जो वर्म पेट में है, इसे मारना ज़रूरी है, क्योंकि यही अगर आपके bird के पेट में ज़्यादा दिन रहा तो उसमें वीकनेस आएगा, उसमें वेट लॉस होगा, उसका फेदर कंडीशन पुअर हो जाएगा मतलब उसका कलर वो लॉस होगा, उसका फेदर एकदम रूखा सूखा लगेगा, उसको ज़्यादा नींद आएगी, उसके फेदर्स ट्विस्टेड ऐसे रफल्ड हो जाएँगे, उसका पूप में आपका worms दिखाई देगा और कभी कभी birds मर भी जाता है। तो ये जो खाने, खाना और पीने का जो बाउल है, उसको आपको रेगुलरली क्लीन करना होगा। अगर आपने देखा दो घंटे में आपके bird ने खाना नहीं खाया है तो वो खाना आप फेंक सकते हो, बाउल क्लीन करके धोकर उसको फ्रेश खाना दीजिए। और नॉर्मली अगर आपका बड़ा bird है, मतलब आपका अडल्ट bird है, तो उसको खाना आपने एक बार या दो बार, उससे ज़्यादा तो आप नहीं दे, दे सकते। सुबह एक बार, शाम को एक बार दीजिए। सुबह आपने रखने के बाद अगर उसने ठीक से खाया नहीं है तो वो निकाल के फेंक दीजिए और शाम को फिर से उसको खाना दीजिए। दिन भर आपके bird के केज में खाना मत रखिए, क्योंकि वो bird दिन भर नहीं खाता है। Bird जब भी खा, खाता है उसके बाद वो खाना नहीं खाता है। नॉर्मली अडल्ट जो bird होते हैं वो दिन में एक या दो बार ही खाना खाते हैं। तो अगर आप उनके केज में दिन भर ये बाउल रखेंगे तो वो तो खाएँगे नहीं, पर जो मक्खियाँ हैं, कीड़े हैं, ये सब उस पर आके बैठने लगेंगे, उसके वजह से वो खाना इन्फेक्टेड हो जाएगा। आपके bird अगर अचानक उसमें खाने लगे तो उनको उसका, उनको उस वजह से इन्फेक्शन हो जाए। सेकेंड चीज है bird का केज।
अभी होता ऐसा है कि लोग बाउल क्लीन करते हैं, उनका पानी का बाउल क्लीन करते हैं, पर केज क्लीन नहीं करते हैं। आपको रोज एवरी डे सुबह एक बार, शाम एक बार आपको आपके bird का केज क्लीन करना है। मतलब अगर आपने उसको न्यूज़पेपर लगाया है, डाला है तो वो ट्रे खोलिए न्यूज़पेपर को जिसमें उसने पूप किया है वो लेके आप फेंक कर उधर फ्रेश पेज लगाइए। फ्रेश पेज या फ्रेश न्यूज़पेपर रखिए। शाम में फिर से वो निकालिए, उसमें फ्रेश पेजेस या जो भी आप उस पर रखते हो वो रखिए। थर्ड है, हफ़्ते में एटलीस्ट दो बार आपको आपके bird का केज धोना चाहिए। मतलब उसको डिसइंफेक्टेड करना चाहिए। वो कैसा होगा, आप उसको लेके आइए बाहर। आपके bird को आप दिन भर केज में मत डालिए प्लीज़, उनको रूम में छोड़ दीजिए, वो फ्री रहेंगे। और जब वो टाइम है, उस टाइम पर आप आपके bird का केज बाहर लेके आइए, उसको अच्छे से धोइए, उसको चाहिए तो सोप वाटर यूज़ करके उसको अच्छे से धोइए। और सोप का कोई रेसिड्यूल मतलब उसका कोई भी थोड़ा भी उसमें होना नहीं चाहिए। इतने अच्छे से आपको पावर क्लीनिंग करना है। अगर आप उसको धूप में सिखाओगे तो अगर उसमें कोई बैक्टीरिया है, कोई जर्म है, तो वो भी उसमें से निकल जाएगा।